चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का world affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation, special day, MCQ day, news of the day, PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, क्योंकि सिक्स ए एम पर ये वीडियो रेगुलर आती है और इस वीडियो का पीडीएफ सिर्फ और सिर्फ टेलीग्राम चैनल पर आता है। रेगुलर देखें, ज़्यादा बेनिफिट होगा। और दोस्तों जो unacademy के जो कोर्स फीस है वो हाइक होने वाली है, उससे पहले आप लाइव अमन कोड यूज़ करके एक्सेस कर लीजिएगा, सो that आपको कम फीस में कोर्सेस अवेलेबल हो सके। चलिए पहला क्वेश्चन, हाल फिलहाल में इंडिया की कौन सी स्टेट फर्स्ट स्टेट है जहां पर मंकी पॉक्स जो है केस पाया गया? तो ये केरला में पाया गया। चलिए तो इसके बारे में जानते हैं। देखिए जो केरला में एक व्यक्ति हैं जो कि यूनाइटेड अरब से रिटर्न आए थे और उन, उन्हीं में जो है ये कंफर्म मंकी पॉक्स का जो है केस पाया गया और यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा इसी वजह से एक डेप्यूटी डेप्यूटी लेवल जो है high level multi disciplinary team जो है साउथ स्टेट केरला में भेजी भी गई है। और केरला के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं वीना जॉर्ज, उनके द्वारा ये कंफर्म किया गया जो टेस्ट सैंपल हैं वो व्यक्ति के national institute of virology Pune में भेजे गए थे, जहां से इसका कंफर्म जो है कंसीडर किया गया। और मे बी अब जो है इस जो रिपोर्ट अपडेट है उसके बाद एक सेवरल मीटिंग्स हों और उसके बाद कुछ जो है स्टेप्स रखे जाएँ इंडिया की इंडियन के हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा। चलिए देखिए दूसरा क्वेश्चन आप सभी के सामने, कौन से यूनियन मिनिस्टर हैं जिन्होंने ब्रिक्स का जो labour and employment ministers meet इसे अपॉइंट जो है अटेंड किया? तो भूपेंद्र यादव जी के द्वारा किया गया, क्योंकि भूपेंद्र यादव जी हमारे देश के union minister of labour and and employment है, तो इनके द्वारा ये अटेंड किया गया, जिसमें ब्रिक्स के सभी सदस्य ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका प्रेजेंट थे। और इसकी जो प्रेसिडेंसी थी वो चाइना के द्वारा की गई थी। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है। तीन मेजर प्रायोरिटी इशू रखे गए, जिसमें से प्रमोटिंग ग्रीन जॉब्स पहला इशू रहा, डेवलपिंग स्किल्स जो है दूसरा इशू रहा, और तीसरा जो है प्रोटेक्टिंग वर्कर्स राइट जो है ये तीसरा इशू रहा। डेफिनेटली इस समय जो एम्प्लॉयमेंट है वो क्लाइमेट चेंज को कंसीडर करते हुए ग्रीन जॉब की जो है ज़्यादा बात की जा रही है, तो इसके चलते जो है गवर्नमेंट के द्वारा, इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा sector council for green job जो है ये भी सेटअप किया गया है, जिसमें जो है स्किल डेवलपमेंट ग्रीन सेक्टर में दी जाए, जैसे एग्जांपल के तौर पर रिन्यूएबल एनर्जी संबंधित अपॉर्चुनिटी क्रिएट की जाए, जैसे marine solution like solar dryer, biomass powered cold storage and these kind of jobs जो कि blue economy, agro forestry economy से संबंधित हो। चलिए देखिए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है इस पर एक कमेटी रख रहा है। मंकी पॉक्स एक बड़ा इशू बनता जाता है, तो इस पर इमरजेंसी कमेटी कब के लिए रखी गई है? तो आंसर है इस क्वेश्चन का 21 जुलाई। और इसी कमेटी में जो है डिसाइड होगा कि जो मंकी पॉक्स है इसको किस कैटेगरी में रखना चाहिए। तो 21 जुलाई को ये मीटिंग होगी, जिसमें जितने भी सेवरल कमेटी के मेंबर्स हैं वो सभी जो है अपने अपने पॉइंट्स देंगे कि किस कंडीशन में रखना चाहिए। देखिए अभी के लिए देखा जाए तो जो अभी इससे पहले तेईस जून को मीटिंग हुई थी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, उसमें भी कुछ अपडेट दिए थे। अभी so called public health emergency international concern जो है उस कैटेगरी में है। और मे बी देखिए आप सभी जानते हैं कि जो जो मंकी बॉक्स है ये सेंट्रल अफ्रीकन कंट्री में एंडेमिक है, लेकिन 63 ऐसी कंट्रीज हैं जहाँ पे ये एकदम से फैला है। 9200 के आसपास केसेस जो हैं यूनाइटेड नेशन एजेंसी के द्वारा जो अपडेट भी किए हैं। तो अब इस 21 जून की जुलाई जुलाई की मीटिंग के बाद ही इस चीज़ का कंफर्म होगा कि हम इसे किस कैटेगरी में रखें। अभी तक के लिए जो है ये सिचुएशन अभी जो है थ्रेशहोल्ड से नीचे ही है। Let's see the next question. India के जो top ISSF shooting world cup medal जो है उसमें इंडिया ने टॉप किया है डेफिनेटली। तो ये कहाँ पे हो रहा है? तो ये साउथ कोरिया में हो रहा है। ये पूरा इवेंट जो हो रहा है आईएसएस शूटिंग वर्ल्ड कप ये साउथ कोरिया में हो रहा है और इसमें इंडिया टॉप पे है इस समय। इवन इंडिया ने जो है साउथ कोरिया होस्ट कंट्री को पीछे कर दिया और इवन सर्बिया को जो है पीछे कर दिया। इंडिया का जो टूर्नामेंट में एट मेडल हो चुका है, तीन गोल्ड हो चुके हैं, चार सिल्वर हो चुके हैं, वन ब्रॉन्ज हो चुका है। अभी जो लास्ट डे जो अभी टूर्नामेंट में हुआ उसमें इंडिया ने अच्छा स्कोर किया, जिसमें इंडिया को सिल्वर भी मिला है, एक गोल्ड भी मिला है। तो ये सब इवेंट जो हैं जो है साउथ कोरिया में हो रहे हैं। Let's see the next question. हाल फिलहाल में स्किल इंडिया मिशन की कौन सी एनिवर्सरी ऑब्जर्व की जा रही है? तो ये सेवन्थ जो है एनिवर्सरी है। देखिए नेशनल स्किल डेवलपमेंट मिशन जो यानी कि स्किल इंडिया मिशन को लॉन्च किया गया था 2015 में, तो अभी सेवन्थ एनिवर्सरी ऑब्जर्व की जा रही है, जिसमें डेफिनेटली जितना भी ऑब्जेक्टिव है यूथ को स्किल प्रोवाइड करना उसके ऊपर फोकस किया जा रहा है। देखिए स्किल मिशन जो है, स्किल इंडिया मिशन, उसमें बहुत सारी जो है योजनाएं आती है, जैसे प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना जिसमें एक करोड़ छत्तीस लाख यंग जो पर्सन है उनको ट्रेन किया गया है। उसमें अलावा जो है दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना, उसमें भी जो है सेवन लाख जो पर्सन है उनको प्लेस किया गया है। तो ये एक अचीवमेंट है। अगर देखा जाए तो सालाना जो है मिशन स्किल इंडिया मिशन के तहत जो है एक करोड़ यूथ जो है उन्हें ट्रेनिंग दी जा रही है गवर्नमेंट के द्वारा। Let's see the next question. कौन सी देश की गवर्नमेंट और यूनेस्को के बीच में लैंडमार्क मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग हुआ है? तो आंसर इस क्वेश्चन का मंगोलिया के बीच में। तो गवर्नमेंट ऑफ मंगोलिया और यूनेस्को ने जो अभी सिक्सटियथ एनिवर्सरी जो मंगोलिया की हुई है उसमें जो है जैसे यूनेस्को का पार्ट बना था उसी के ऊपर सिक्सटियथ एनिवर्सरी हुई है और अब यहाँ पे मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया। मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग किस चीज़ का है? देखिए मंगोलिया का जो न्यू रिकवरी पॉलिसी और विजन 2050 है उसको जो है यूनेस्को सपोर्ट करेगा, ये एमओयू साइन किया गया है, ठीक है। और इसमें किस चीज़ों पे फोकस होगा, example education, science, culture, digital transformation, इन सब चीज़ें जो हैं, इन सब चीज़ों पे जो है फोकस किया जाएगा। एक बहुत प्रसिद्ध मंगोलिया का फेस्टिवल है जिसे कहा जाता है नेदम फेस्टिवल, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। तो इसको हाल फिलहाल में ऑर्गेनाइज किया गया और नदम को UNESCO representative list of intangible cultural heritage में 2010 में डाला गया था, तो इसलिए इस पे क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। चलिए देखिए कौन सी कंट्री ने जिसने हाल फिलहाल में सस्पेंड किया है यूनाइटेड नेशन की जो पीस कीपिंग जो रोटेशन है, तो उसका रीज़न भी दिया गया है, नेशनल सिक्योरिटी उसका रीज़न दिया गया, तो आंसर है माली, इसका आंसर है। तो माली के द्वारा जो है सस्पेंड किया गया है United Nation peace keeping force का जो मिशन है, तो मिनुस्मा नाम से जो है ये पीस कीपिंग फोर्स जो है माली में है और नेशनल सिक्योरिटी का हवाला देते माली ने जो है इस इसे जो है हटाया है। और देखिए इसमें एक चीज़ और है कि अनाउंसमेंट किया गया माली के द्वारा कि माली ने अथॉरिटी ने 49 आइवोरियन सोल्जर जो हैं उनको जो है अरेस्ट किया है इसी के चलते। तो इतना ही हमें इसके बारे में जानना है। Let's see the next question. Actor film maker Pratap Pothen जो है इनका निधन हुआ है किस एज में? तो आंसर है इस क्वेश्चन का सत्तर की एज में। तो ये फेमस व्यक्ति थे, इनको नेशनल अवार्ड्स भी मिले हुए हैं। तो एक्टर फिल्म मेकर जो हैं इनका निधन चेन्नई में हुआ है सत्तर की एज में। और देखिए जो है ये अभी लास्ट किससे संबंधित, स्टार सीबीआईसी जो है इससे संबंधित है लास्ट अगर देखा जाए तो। इनको जो अवार्ड मिला, नेशनल अवार्ड मिला था 1985 में टू फिल्म अ मूवी मेंद्यूम ओरू नाम से, ये जो मूवी है इनसे संबंधित ये रहे थे। उसके अलावा जो है इन्होंने और भी बहुत सारी मूवीज़ जो हैं डायरेक्ट करी हैं। तो let's see the next question. हाल फिलहाल में कौन सी कंट्री जो है टू बिलियन डॉलर इन्वेस्ट कर रही है to develop an integrated food park in India? तो इम्पोर्टेंट है आंसर इस क्वेश्चन का यूएई। और इस ये किससे संबंधित है, फूड पार्क का जो इशू रहा वो किससे संबंधित है? अभी हाल फिलहाल में आई टू you आई जो है ये सबमिट हुआ जिसमें इंडिया, इसराइल, यूएई, यूएसए जो है इनके बीच में डिस्कशन हुआ था फूड सिक्योरिटी क्राइसिस को लेके और क्लीन एनर्जी को लेके, जिसमें मेजर पोर्शन जो है फूड सिक्योरिटी पे रखा गया कि food production, food delivery system जो है इस पे जो है बेटर तरीके से काम करना पड़ेगा, सो that कि ग्लोबली जो फूड की रिक्वायरमेंट आ रही है किसकी यू, यूक्रेन रशिया की वॉर की वजह से कमी भी हो रही है, तो उस पर डिस्कस किया। मैक्सिमाइज करने के लिए क्रॉप यील्ड जो है उस पर डिस्कशन किया गया, तो उसमें एक फूड पार्क का भी एक अनाउंसमेंट किया गया था।
चलिए क्विक पॉइंट देखिएगा। हाल फिलहाल में कौन से देश के जर्नलिस्ट ने ये कन्फेस किया है कि उसने चार साल तक जो है एज अ जर्नलिस्ट बन के इंडिया पे स्पाई किया 2007 से लेके 10, तो पाकिस्तान के द्वारा, पाकिस्तानी जर्नलिस्ट के द्वारा। हाल फिलहाल में नासा के द्वारा एक शार्पेस्ट इमेज ली गई यूनिवर्स की जेम्स वेब स्पेस टेक्नो टेलीस्कोप को यूज़ करके। इंडिया का latest global sustainable development ranking जो है एक एक इक्कीस है। देखिए कल एक सवाल पूछा गया था रिकेट कौन से विटामिन की डेफिशिएंसी की वजह से होता है, तो श्रेय का बिल्कुल आंसर सही डी। और आज का सवाल देखिए, मुगल थ्रोन में किसने सक्सीड किया था इन द ईयर 1556, तो इसमें से कौन से मुगल किंग थे? कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। दोस्तों टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, aman sir wifistudy, थोड़ा आपको पीडीएफ मिल सके, रिपोर्ट एंड विन का ऑप्शन यूटिलाइज करिए, ये स्कॉलरशिप टेस्ट लीजिएगा। और दोस्तों आपकी फीस हाइक होने वाली है, मेरे हिसाब से फीस हाइक होने से पहले सब्सक्रिप्शन लेंगे तो बेनिफिट होगा। लाइव अमन कोड से आपको मिल जाएगा, लाइव अमन कोड पे ही आपको सारे सब्सक्रिप्शन अवेलेबल होंगे, सारे टीचर्स, सारे सब्जेक्ट अनलिमिटेड होगा। आप एटलीस्ट किसी भी कोर्स को जब ज्वाइन करें एक बार एटलीस्ट लाइव अमन कोड लगा के देखें, you will get to see कि आपको सारे ऑफर ऑटोमेटिकली मिल रहे हैं और आपको जो फीस है वो एकदम से कम हो जाएगा। Use this live Aman code और अपने सब्सक्रिप्शन समय रहते लीजिए, फीस हाइक होने से पहले लीजिए। किसी भी कोर्स में आप जुड़ सकते हैं लाइव अमन कोड यूज़ करके। Thanks a lot. सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.